तो गाइस इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं nil ITR filing के बारे में। जी हाँ, तो देखिए आपकी फैमिली के अंदर कई सारे ऐसे मेंबर्स होंगे जिनकी कोई भी इनकम नहीं होती है, लेकिन उसके बावजूद भी आप उनकी एक इनकम टैक्स रिटर्न यहाँ पे फाइल कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ कि nil ITR के आखिर प्रैक्टिकल के अंदर क्या बेनिफिट्स होते हैं, कैसे आपको फाइल करनी है। और गाइस वीडियो की शुरुआत करें इससे पहले बताना चाहूँगा, अगर आप लोग एक टैक्स एक्सपर्ट के थ्रू कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं या एक अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर आईटीआर फाइलिंग भी कराना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी मैंने आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सो गाइस पहले बात करते हैं कि बेनिफिट्स क्या है एक nil ITR यहाँ पे फाइलिंग को लेकर। तो देखिए यहाँ पे आईटीआर के कई सारे बेनिफिट्स हो सकते हैं। पहली चीज होता है इजी लोन अप्रूवल। जब भी लोन की बात आती है तब लोगों को आईटीआर यहाँ पे याद में आती है, चाहे फिर क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करना हो या फिर होम लोन हो या फिर कार लोन हो। तो देखिए मोस्टली जो बैंक्स होते हैं आपसे दो से तीन साल की यहाँ पे आईटीआर जो है मिनिमम मांगते ही मांगते हैं। और उस टाइम पे प्रॉब्लम क्या होती है, अगर आपने आईटीआर फाइल नहीं की होती है तो जो बैक डेटेड की जो आईटीआर होती है वो वैसे तो पहले पॉसिबल नहीं हुआ करती थी, लेकिन अब आईटीआर you के थ्रू यहाँ पे पॉसिबल है, लेकिन वहाँ पे आपको अच्छी खासी जो है पेनल्टी वगैरह पे करनी पड़ती है। तो इसलिए हमेशा ये रिकमेंड किया जाता है कि ड्यू डेट के पहले हमेशा अगर एक निल की भी आईटीआर अगर आप फाइल करना चाहते हो तो रेगुलर बेसिस पे हर साल आपको करनी चाहिए। इसके अलावा गाइस अगर आपका कभी भी कोई टैक्स का रिफंड बन रहा हो, कई बार ये होता है कि हमारी इनकम तो बहुत कम होती है, लेकिन मान लीजिए कोई एफडी के ऊपर इंटरेस्ट के ऊपर कोई मेरा टीडीएस वगैरह कट चुका है, डिविडेंड के ऊपर कट चुका है, और वो जो टीडीएस होता है बहुत ज़्यादा अमाउंट का नहीं होता, हो सकता है पाँच सौ रुपये का हो, हज़ार रुपये का हो, लेकिन एटलीस्ट आपको गवर्नमेंट से रिफंड मिल जाता है। इसके अलावा गाइस ये इनकम और एड्रेस प्रूफ के अंदर भी काम आता है। प्लस अगर आप फॉरेन के अंदर स्टडी करने जाने वाले हो या लेट सपोज अगर आप एक पेरेंट्स हो, आपके बच्चे जाने वाले हैं, तो उस केस में भी वीज़ा प्रोसेसिंग में आईटीआर काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इसके अलावा गाइस अगर आप यहाँ पे मान लीजिए इंट्राडे वगैरह करते हैं या कैपिटल लॉस है आपका, इक्विटी के अंदर आपने जो है लॉस हुआ है आपको, म्यूचुअल फंड के अंदर आपको लॉस हुआ है, तो आप उनको कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो और अपने फ्यूचर के जितने भी प्रॉफिट्स हैं उनके साथ सेट ऑफ भी कर सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको आईटीआर फाइल करनी पड़ेगी। और इसके अलावा जब भी आप टर्म प्लान वगैरह लेते हो, टर्म इंश्योरेंस भी लेते हो, तो वहां पे भी जो सम एश्योर्ड होता है वो आपकी इनकम के ऊपर बेसिस होता है और इसके लिए आपसे आईटीआर वगैरह भी मांगी जाती है। अब गाइस बात करते हैं कि निल की आईटीआर आखिर होती क्या है। तो देखिए अगर मैं इंडिया की यहाँ पे बात करूँ तो जीरो से लेकर ढाई लाख रुपए तक की एक बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट मिलती है, जहाँ पे इंडिया के अंदर जो है जीरो टैक्स है, और ढाई से लेकर पाँच तक जो है बेसिकली टैक्स तो लगता है, लेकिन आपको अपनी जेब से पे नहीं करना पड़ता, क्योंकि गवर्नमेंट आपको बारह हज़ार पाँच सौ रुपये की एटी सेवन ए के अंदर रिबेट प्रोवाइड करती है। तो देखिए निल की आईटीआर यहाँ पे उनको कंसिडर किया जाता है नॉर्मली जिनकी भी ढाई लाख से नीचे की इनकम है, क्योंकि वहां पे उनको कोई भी जस्टिफिकेशन देने की जरूरत नहीं है कि मेरी ये इनकम यहाँ पे कहाँ से हो रही है। मतलब लेट सपोज अगर आप एक स्टूडेंट है और नॉर्मली अगर आपको पॉकेट मनी वगैरह भी मिलती है, उसके बावजूद भी आप जो है यहाँ पे ढाई लाख के नीचे जो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है उसके नीचे आप अपनी सिंपली एक निल की आईटीआर यहाँ पे फाइल कर सकते हैं। देखिएगा इसमें अपने पोर्टल के अंदर यहाँ पे लॉगिन हो चुका हूँ। तो सबसे पहले भाई आपको जिनका भी आईटीआर फाइल करना ऑब्वियसली बात है, इनका एक अकाउंट बनाना पड़ेगा और एक बैंक अकाउंट को यहाँ पे प्री वैलिडेट कराना है। उसके बाद में गाइस सिंपली आपको ई फाइल वाले सेक्शन में जाना है, फाइल इनकम टैक्स रिटर्न। यहाँ पे गाइस आपको असेसमेंट ईयर तेईस और चौबीस सेलेक्ट करना है, ऑनलाइन मोड सेलेक्ट करना है, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है।
स्टार्ट न्यू फाइलिंग बटन के ऊपर क्लिक करना है, अपना जो स्टेटस है वो इंडिविजुअल रखना है। अब कई लोग कंफ्यूज होंगे कि मैं कौन सा यहाँ पे फॉर्म फिलअप करूं। तो देखिए नॉर्मली अगर आप एक स्टूडेंट है, हाउस वाइफ है, नॉर्मली अगर आपकी सिंपली एक अदर इनकम अगर आप दिखाना चाहते हैं तो हमेशा आपको आईटीआर 1 जो फॉर्म जो है एज ए nil ITR यहाँ पे यूज में लेना है। लेकिन अगर मैं बात करूं, अगर आप एक फ्रीलांसर है या आप खुद एक सेल्फ एम्प्लॉयड बंदे हैं, आप कहीं पे मान लीजिए थोड़ी बहुत भी आपकी इनकम है, तो उस केस में आप आईटीआर 4 के साथ में जा सकते हैं। और आईटीआर 1 और 4 काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, आईटीआर टू, टू और जो 3 जो है वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती है। तो अगर आपको निल की आईटीआर फाइल करनी है तो बेस्ट रहेगा, 99% केस में आप आईटीआर 1 के साथ जा सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली आपको आईटीआर 1 सेलेक्ट करनी है, प्रोसीड विद आईटीआर बटन के ऊपर क्लिक करना है, लेट्स गेट स्टार्टेड। यहाँ पे आपसे रीजन पूछा जाएगा, अदर्स यहाँ पे ऑप्शन चूज कर लीजिए, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। अब गाइस यहाँ पे अलग अलग स्टेप्स खुल जाएगी, एक एक को हमें सिंपली जो है यहाँ पे कंफर्म करना है। चलते पर्सनल इन्फॉर्मेशन के साथ। तो गाइस यहाँ पे आपका हमेशा जो सेक्शन जो है वह 139 सबसेक्शन 1 रहेगा। मैं डेमो के लिए यहाँ पे रिवाइज यूज कर रहा हूँ। उसके बाद में आपको नीचे आना है, ये न्यू टैक्स रिजीम के लिए बोलेगा, हमेशा इसको नो रखना है क्योंकि वैसे भी निल की आईटीआर है। नीचे आपको अपनी बैंक की डिटेल्स मिल जाएगी, इसको कंफर्म कर दीजिए। अब गाइस नेक्स्ट कॉलम आता है आपका ग्रॉस टोटल इनकम का। यहाँ पे क्वेश्चन पूछेगा, सभी को यहाँ पे स्किप कर दीजिए। अब देखिए ऑब्वियसली बात है, अगर आप निल की आईटीआर फाइल कर रहे हैं तो उसके पहले एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पे आपको एक एएस का टैब मिल जाता है, इसको जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो गाइस नॉर्मली यहाँ पे क्या होगा, अगर आप एक निल की आईटीआर फाइल कर रहे हो, आपका कुछ हो ना ना हो, यहाँ पे interest from the saving bank account यहाँ पे आपको जरूर दिखने वाला है। जी हाँ, अगर आप एक बैंक अकाउंट यहाँ पे मेंटेन रखते हैं तो उसका इंटरेस्ट का जो भी इनकम होता है आपका, वो यहाँ पे आपको डेफिनेटली दिखने वाला है। तो देखिए गाइस हम लोग यहाँ पे निल की आईटीआर फाइल कर रहे हैं और 2.5 लाख के नीचे यहाँ पे फाइल कर रहे हैं, तो कोई भी यहाँ पे आपको जस्टिफिकेशन देने की जरूरत नहीं है कि किस चीज़ की इनकम है। तो यहाँ पे सिंपली दो तरीके हो सकते हैं अपनी निल की आईटीआर फाइलिंग के अंदर जो है इनकम दिखाने के। अगर आपकी एक्चुअल के अंदर कहीं से सैलरी वगैरह की इनकम आती है तो जो फर्स्ट कॉलम है वो सैलरी का कॉलम दिया हुआ है। और लेट सपोज अगर आपकी कोई रेंटल इनकम आती है, मान लीजिए कोई हाउस वाइफ है, उनके नाम पे प्रॉपर्टी है, उनकी रेंटल इनकम आती है, तो उस केस में हाउस प्रॉपर्टी का कॉलम हो गया। लेकिन जो सबसे बेस्ट कॉलम है वो है अदर सोर्सेज वाला कॉलम, जहां पे आपको कोई भी जो है जस्टिफिकेशन नहीं देना। यहाँ पे गाइस आपको क्या करना है, ऐड बटन के ऊपर क्लिक करना है। थोड़ा सा अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है एनी अदर का कॉलम। जी हाँ, तो देखिए आपकी जो भी इनकम है जहां पे आप एक सिंपली डिस्क्रिप्शन देना चाहते हैं तो यहाँ पे सिंपली जो है आप अपनी 2.5 लाख रुपए तक की इनकम को यहाँ पे जो है कंसिडर कर सकते हैं, जो कि एक बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट्स होती है, और उसका एक छोटा सा यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं कि किस चीज़ की इनकम है। अगर एक्चुअल के अंदर भी आपकी इनकम नहीं है तो मैं सजेस्ट करूंगा अगर फर्स्ट टाइम यहाँ पे फाइल कर रहे हैं तो हमेशा 2.5 लाख के यहाँ पे नीचे ही रखिएगा और उसको एज ए अदर इनकम ही यहाँ पे काउंट कीजिएगा। इसके साथ में गाइस दूसरा ये चीज़ है कि आपको अपने सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट भी यहाँ पे दिखाना चाहिए। और गाइस इतनी इनकम यहाँ पे लेने के बाद में फिर आपको कोई भी डिडक्शन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग एक नॉन टैक्सेबल जो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट होती है उसके नीचे यहाँ पे फाइल कर रहे हैं। अगर आप डिडक्शन वगैरह लोगे तो आपकी इनकम और ज्यादा यहाँ पे कम वगैरह हो जाएगी, तो डिडक्शन लेने की जरूरत नहीं है। इसके बाद में गाइस अगर आपकी सैलरी के यार इनकम है उसमें आपको मान लो कैश वगैरह पेमेंट वगैरह भी रिसीव होती है सैलरी के अंदर, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपनी सैलरी वगैरह आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, सिंपली कंफर्म करा सकते हो। उसके बाद गाइस जैसे मैंने बताया आपको कुछ नहीं करना यार, टोटल जो डिडक्शन है मैंने बताया डिडक्शन लेने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, क्योंकि आप ऑलरेडी जो है बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट के नीचे अपनी इनकम दिखा रहे हो। बाकी अगर आपको डिडक्शन लेनी है तो वो ऑप्शनल है, आप ले सकते हो, जैसे कि एटीसी वगैरह हो गया, एटीडी वगैरह हो गया, और अगर सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट का लेना है तो एटी डबल टी ए करके हो गया, तो उसके ऊपर आप डिडक्शन वगैरह क्लेम कर सकते हो। बाकी गाइस अगला कॉलम टैक्स पेड का कॉलम आता है। अगर आपकी एफडी के इंटरेस्ट के ऊपर कोई भी टीडीएस वगैरह कटा होगा तो आपको ये वाले कॉलम के अंदर मिल जाएगा। अब ऑब्वियसली बात है निल की आईटीआर फाइल कर रहे हो तो हो सकता है ये आपको हमेशा ब्लैंक ही दिखाएगा, मतलब अगर आपका कोई टीडीएस नहीं कटा हुआ तो ये आपको ब्लैंक दिखाने वाला है, सिंपली कंफर्म करना है। लास्ट में गाइस आपकी टोटल टैक्स लायबिलिटी होगी, तो जैसे मैंने बताया आप ढाई लाख के नीचे दिखा रहे हो तो कोई भी, और ढाई लाख के ऊपर भी अगर दिखाओगे तो कोई भी टैक्स वगैरह नहीं बनेगा, और टैक्स बनता भी तो यहाँ पे आप कैलकुलेशन के अंदर देख सकते हो, जैसे कि एक सौ अट्ठाईस रुपए का बन रहा है टैक्स, तो यहाँ पे आपको जो है एटी सेवन ए के अंदर बारह हजार पांच सौ तक की सिंपली तरीके से रिबेट मिल जाती है। भाई इस तरह से हमारी ये आईटीआर जो है कंप्लीट हो चुकी है। आपको प्रोसीड बटन के ऊपर क्लिक करना है, ये आपको एक समरी दे देगा, इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। आगे जाओगे तो गाइस ये आपको ऑफिशियल फॉर्मेट दिखाएगा आईटीआर वन का, यहाँ पे आप सिंपली इसको डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद में guys proceed to validation button के ऊपर क्लिक करना है, कोई भी गड़बड़ होगी तो यहाँ पे आपको दिख जाएगी, और प्रोसीड टू वैलिडेशन बटन के ऊपर क्लिक करके एक आधार ओटीपी डालो और अपना आईटीआर यहाँ पे वेरीफाई कर लो। वेरीफाई करने के बाद में गाइस आपको वापस अपने होम स्क्रीन के ऊपर आना है और जो भी आपकी आईटीआर है उसकी यहाँ पे आपको रिसिप्ट बेसिकली डाउनलोड करनी है। तो रिसिप्ट यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होती है, ये एक सिंगल पेज का जो है आईटीआर वी होता है। अब स्क्रीन के सामने देख सकते हैं इस टाइप का आपका एक सिंगल पेज का फॉर्मेट निकल जाता है, इसका प्रिंट आउट वगैरह ले सकते हो। बाकी आपके सारे रिकॉर्ड्स यहाँ पे ऑनलाइन हमेशा सेव रहते हैं, अगर आप प्रिंट आउट नहीं भी लेना चाहते तो। और कभी भी आप जो है किसी भी ऑफिशियल पर्पज के लिए अपनी इस निल की आईटीआर को कहीं पे भी यहाँ पे एज ए जो है प्रूफ सबमिट कर सकते हो। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.